हेलो दोस्तों आपका मेरे यूट्यूब चैनल मिस्टर डाक माइंड में बहुत स्वागत है अगर आप मिद रेंज बजट में शांदार पर्फॉर्मेंस और लेटिस्ट फीचर्स वाला लैप्टॉप पर्चिस करना चाहते हैं वो भी विंडोस 11 होम के साथ और जिसमें स्टोरेज और राम को एक्स्पैंड करने का ओप्शन भी हो इसलिए आज मैं आपको HP के ब्रांड न्यू लैप्टॉप के बारे में बताऊंगा जिसे HP ने रीसंटली इंडिया में लॉंच किया है जिसका मॉडल नंबर है DY3501TU और यह लैप्टॉप उन लोगों के लिए काफी जबरदस्ट डील है जिनको ओफिस या बिजनस वर्क्स के लिए कोडिंग के लिए कैजूल गेमिंग और परसनल यूज के लिए लैप्टॉप परचिस करना है और आप इस वीडियो को बेना स्किप किये एंड तक पूरा देखना क्यूंकि आज का यह वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होने वाला है इस वीडियो मैं आपको इस लैप्टॉप की स्पेसिफिकेशन्स और परफॉर्मेंस से जुड़ी पूरी जानकारी दूँगा और वीडियो के एंड में मैं आपको इस लैप्टॉप की अड्वांटेज़स और डिसद्वांटेज़स के बारे में भी बताऊंगा चलिए अब बेना समय वेस्ट किये इस वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं इस लैप्टॉप के बारे में चलिए सबसे पहले बात करते हैं इस लैप्टॉप के डिस्प्ले के बारे में आपको HP के इस लैप्टॉप में 15.6 इंशस का ऐन्टी गले चोटिंग वाला HD रिस्प्ले देखने को मिल जाते है. Company ने इस laptop में काफी slim edges प्रोवाइड करवाए है और आपको इसके display में 250 nits की brightness और 45% का NTSC color gamut का support देखने को मिल जाता है और laptop के display के colors और brightness काफी decent quality के रहने वाले है. जिससे आपको इसमें HD resolution वाली विडियो को देखने में बहुत मज़ा आएगा और laptop की build quality के बारे में बताओ तो HP के इस laptop की build quality काफी बहतरीन है और यह laptop पूरी तरह से plastic build में आता है. और इसमें metallic finish देखने को मिल जाती है जिससे आपको इसमें काफी premium quality देखने को मिल जाएगी और बतादू laptop के back panel में rubber grips और event देखने को मिल जाता है जो laptop में एक अच्छा grip और cooling बनाए रखेगा. और इस laptop के dimensions के बारे में बताओं तो इसकी width 35.8 cm, depth 24.2 cm और इस laptop की height 2 cm है और इसका weight सिर्फ 1.75 kg है और यह HP का बहुत ही thin and light weighted laptop है जिससे आपके लिए इस laptop को carry करना काफी easy रहेगा और यह laptop सिर्फ natural silver color में available है. और चलिए अब बात करते हैं इस laptop के processor के बारे में इस laptop में Intel का 11th generation का Core i3 112 5G4 processor देखने को मिल जाता है और इसमें 2.0 GHz की base clock speed देखने को मिलती है जिसे आप Intel Turbo Boost Technology से 3.7 GHz तक increase कर सकते हैं और इसमें 4 calls, 8 threads और 8 MB की level 3 cache memory देखने को मिलती है जिससे आप इस laptop को basic video editing और graphic designing के जैसे task के लिए consider कर सकते हैं. और आप इसे online studies या coding के लिए consider कर सकते हैं. और आप इस laptop को accounting, marketing या other office works के लिए भी consider कर सकते हैं. यानि आप इसमें अपने सभी तरह के task smoothly कर सकते हैं. और graphics के बारे में बताऊं तो इस laptop में Intel का UHD integrated graphic card देखने को मिल जाता है, जो 4 GB की shared memory के साथ आता है, पर इसमें dedicated graphic card नहीं दिया गया है, जिससे आप इसमें सिर्फ casual gaming कर सकते हैं. और storage की बात करें तो इसमें 512 GB की NVMe M.2 SSD storage देखने को मिल जाती है, जिससे आपको इस laptop में fast boot time, fast application loading time और better system responsiveness देखने को मिल जाएगी, और आप इसमें storage को replace करके 2 TB तक expand कर सकते हैं. और RAM की बात करूं तो इसमें 8 GB की 3200 MHz की speed वाली single DDR4 RAM दी गई है, जिससे आप 16 GB तक upgrade कर सकते हैं. और OS के बारे में बताओ तो इसमें Windows 11 Home single language दी गई है, और वो भी lifetime free validity के साथ, और AC के साथ इसमें pre-installed Microsoft Office Home and Student 2019 और Amazon Alexa भी दिया गया है, जिससे यह laptop आपके office या business works के लिए भी काफी बढ़िया रहेगा. और HP ने इस laptop में dual speakers दिये है, और webcam के बारे में बताओ तो इसमें HP का true vision 720 pixels वाला HD webcam देखने को मिलता है और वो भी integrated dual array digital microphones के साथ. और इस laptop की wireless connectivity की बारे में बताओ तो इसमें Wi-Fi 5 और Bluetooth 5 का support रहने वाला है, जिससे आपको इसमें काफी बढ़िया connectivity देखने को मिल जाएगी. चलिए अब बात करते हैं इस laptop के keyboard के बारे में. इस laptop में full size का keyboard देखने को मिलता है और वो भी numerical keypad के साथ, पर इस laptop में backlit keyboard नहीं दिया गया है जो थोड़ा सा निराश करता है और touchpad की बात करूं तो इसमें एक decent size का touchpad देखने मिलता है जो multi-touch gestures को भी support करता है और battery के बारे में बताऊं तो HP के इस laptop में 3 cells वाली 41 watt की lithium ion battery दी गई है जिससे आपको इस laptop में 4 से 5 घंटों तक का battery backup देखने को मिल जाएगा. और इस laptop के ports के बारे में बताऊं तो इस laptop के right hand side में आपको one ethernet port, one HDMI port, one USB type C port, one 3.5 mm का audio jack देखने को मिल जाएगा और left hand side में आपको one charging port, two USB type ports और one micro SD card का slot देखने को मिलेगा और चलिए अब बात करते हैं कि box को open करने पर आपको क्या देखने को मिलेगा. इस laptop के box में आपको laptop, AC power adapter और laptop के user manual देखने को मिल जाएंगे. चलिए अब बात करते हैं इस laptop के advantages and disadvantages के बारे में. Advantages में हमें इस laptop में Intel का 11th generation का Core i3-1125G4 processor देखने को मिल जाता है. Storage और RAM दोनों को expand करने का option देखने को मिलता है. Windows 11 Home Single Language देखने को मिल जाती है और इसमें MS Office 2019 version देखने को मिलता है और इसमें HD webcam का support भी देखने को मिल जाता है और disadvantages के बारे में बताओं तो हमें इसमें full HD display देखने को नहीं मिलता है. और इसमें backlit keyboard भी दिया नहीं गया है और हमें इसमें Wi-Fi 6 और Bluetooth 5.2 का support भी देखने को नहीं मिलता है. HP का यह laptop office work हो, video editing, photo editing हो या coding के जैसे tasks के लिए काफी बहतरीन laptop है. और इस laptop में 45,000 के price range के अंडर में काफी अच्छी configuration देखने को मिल जाती हैं. बस हमें इसमें कुछ ही drawbacks देखने को मिलते हैं. पर आपको इस laptop में performance को लेकर किसी तरह का कोई issue देखने को नहीं मिलेगा और इस laptop पर आपको पूरे एक साल की manufacture warranty देखने को मिलती है. आप इसमें 7 से 8 घंटों तक बड़े प्यार से काम कर सकते हैं और आप इस laptop को लंबे समय तक यूज़ कर सकते हैं. चलिए अब बात करते हैं इस laptop की कीमत के बारे में. इस laptop की कीमत है 44,792 रुपे और आपको वीडियो के description box में इस laptop का link मिल जाएगा. आप जाकर इस laptop को चेक कर सकते हैं. यदि आप इस laptop की payment credit card या debit card से करते हैं तो आपको 5 तू 10 पिसेंट तक का discount मिल सकता हैं. उमीद करता हूँ कि आपको मेरी यह वीडियो पसंद आई होगी. अगर आपको मेरी यह वीडियो पसंद आई है तो इसे like and share कीजिएगा और मेरे चैनल को भी subscribe कीजिएगा.